वेल हेलो तो देखो यार gaming हम सब लोग करते हैं definitely on different different console. भले ही कंसोल अलग हो लेकिन दो ही चीजों का प्रयोग करते हैं, एक keyboard mouse एंड एक controller. लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर बात करते हैं क्या एक controller बेटर है keyboard mouse से, एंड अगर है तो मुझे क्यों लगता है, that mean थोड़ा सा तो बेटर है। Let's start the video. तो वेल बेसिक से शुरू करते हैं कि मुझे आइडिया कैसे आया इस चीज का। तो वेल यूजुअली मैं दोनों एक्सपीरियंस कर रहा होता हूँ, एडिटिंग वगैरह जो भी करता हूँ, नॉर्मल यूज keyboard mouse. लेकिन जब भी कोई गेम खेलता हूँ तो मैं controller पे ऑटोमेटिकली शिफ्ट कर जाता हूँ, और अगर नहीं करता हूँ तो यार मेरा मन करता है कि यार controller से खेलते मजा आ जाएगा। एंड वहां से क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या एक गेमर controller से सारे गेम्स खेल सकता है, या फिर controller बेटर है for gaming than keyboard mouse, या फिर ये सिचुएशंस पे डिपेंड करता है एंड गेम्स पे डिपेंड करता है। सबसे पहले keyboard mouse के बारे में बात करते हैं। तो यूजुअली लोग keyboard mouse नॉर्मली यूज करते हैं, gaming करना हो या फिर कोई भी टास्क करना हो, बट हाँ यूजुअली ये यूज कर जाते हैं ऑन पीसीज, डेस्कटॉप, लैपटॉप, इन सब चीजों पे। लेकिन अगर स्मार्टफोन पे किसी को कोई गेम खेलना हो तो controller का इस्तेमाल करता है, या फिर हैंडहेल्ड gaming कंसोल्स भी controller के फॉर्मेट पे ही आते हैं, या फिर तुम्हारे कंसोल सब controller के साथ आते हैं। बट डेस्कटॉप के ऊपर हम लोग इस चीज का ज्यादा प्रयोग करते हैं, keyboard mouse. तो keyboard mouse बेसिकली सारे टास्क में एक तो काम आता है, टाइप करना हो कुछ भी करना हो तो वो टास्क एक तो जल्दी करेगा, controller से उस टास्क को करने में थोड़ा टाइम लगता है ज्यादा। ऑब्वियसली आप कंटिन्यूसली gaming नहीं कर रहे होते हमेशा, gaming टाइम पे कोई इंपॉर्टेंट टास्क आ गया कुछ आ गया तो आपको keyboard लेने नहीं जाना पड़ेगा, तो सामने ही है, मल्टी फंक्शनल है। लेकिन gaming के बारे में पूरी तरीके से बात होगी। The thing is जो keyboard mouse के साथ मेरा एक्सपीरियंस है that is absolutely one of the craziest. मेरे पास gaming माउस है, साइड में दो बटन है, यूजुअली रीलोड या फिर क्राउच के लिए काम आता है या फिर कवर के लिए काम आता है, बट ओवरऑल तरीके से मजा बहुत देता है। एंड keyboard में W S D very much comfortable हूं मैं उन चीजों से। एंड सारे जितने भी गेम खेलता हूँ मेजोरिटी keyboard mouse पे मैं एक्सपीरियंस करना पसंद करता हूँ। एंड सारे गेम में मजा आता है except few games, wrestling, cricket, FIFA, इन तीनों गेम्स को खेलने के लिए मुझे एक प्रॉपर controller चाहिए होता है। एंड मैंने कुछ टाइम पहले खेली थी डेविल मे क्राई 5, उसको मैंने पूरा controller पे खत्म किया है। keyboard mouse से मजा नहीं आता, लेकिन keyboard mouse के कुछ फायदे हैं, जैसे कि ज्यादा काम कर पाएगा, मल्टी फंक्शनल है, बट नुकसान भी एक है कि यार मेजोरिटी ऑफ the लोग इसे सिर्फ एफपीएस गेम्स के लिए ट्राई करते हैं। एंड कंसोल पे जहां पे ये थोड़ी सी बाउंडेशन है कि आप एफपीएस गेम्स में keyboard mouse कनेक्ट कर सकते हो, वहां पर एक्चुअली ये एक बहुत तगड़ी चीज हो जाती है। मैक्सिमम प्लेयर्स जितने भी देखोगे तुम्हें खेलते हुए देखने को मिलेंगे with keyboard mouse, e sports वाले प्लेयर्स। एंड यूजुअली जितने भी प्लेयर्स जो ई स्पोर्ट्स खेलते हैं या फिर प्रॉपर कॉम्पिटिटिव gaming करते हैं, उनके पास तुम्हें एक डेस्क सेटअप देखने को मिलेगा। एंड यही पॉइंट अराइज करता है keyboard mouse का, एक प्रॉपर डेस्क सेटअप होना कंपलसरी हो जाता है। मुझे भी पहले लगता था कि यार बड़ी टीवी पे कनेक्ट करेंगे, खेलेंगे, मजा आएगा, but at the very end of the day एक डेस्क तो चाहिए ही चाहिए, चाहे आप मॉनिटर या टीवी से कितना ही दूर हो जाओ। लेकिन अब controller के बारे में बात कर लेते हैं। देखो controller उतना मल्टी फंक्शनल नहीं है, gaming के लिए ज्यादा काम आएगा, थोड़ा बहुत कंटेंट क्रिएशन वगैरह में काम आ जाएगा, that's it. लेकिन gaming जिस चीज के लिए ना उसमें पूरा मजा देता है। वाइब्रेशन जो आप keyboard mouse में कभी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, अडेप्टिव ट्रिगर्स, because trigger सिर्फ इसी चीज में होते हैं, एंड और भी पता नहीं कितनी सारी टेक्नोलॉजी। और जो डिस्टेंस है वो काफी ज्यादा दूर हो जाता है from your TV and monitor screen, plus एक कंफर्टेबल gaming का वादा देता है, आराम से घूम के लेट के gaming मजेदार। But at the very end of the day क्या controller उतने मजेदार है फॉर एवरी गेम? इसका आंसर बहुत आसान शब्दों में ना है, क्योंकि यार देखो टू रियल Controller से आप सारे गेम्स नहीं खेल सकते, जो मैं कह सकता हूँ आप keyboard से खेल सकते हो। Controller से कुछ गेम्स जो खेले जा सकते हैं that is campaign games या फिर एक हद तक कैंपेन एफपीएस गेम। लेकिन अगर कॉम्पिटिटिव गेम्स खेलने हैं like Fortnite, Apex Legend, all that stuff, तो वहां पर keyboard माउस जरूरी हो जाता है। Because एक तो controller के साथ आप वो प्रॉपर पोस्चर होल्ड नहीं कर पाओगे, क्राउच करने का मन करेगा, ऐसा लेटने का मन करेगा, थोड़ा कंफर्टेबल पोजीशन पे आने का मन करेगा, जो कि एक्चुअली ई स्पोर्ट्स gaming या फिर कॉम्पिटिटिव gaming के अंदर एक नेगेटिव इंपैक्ट छोड़ता है। एंड कोई भी आप गेम खेल रहे हो तो प्रॉपर फोकस होना बहुत ज्यादा जरूरी है। एंड कैंपेन गेम्स मुझे लगता है कि यार रिलैक्सिंग गेम्स होते हैं जिनमें आपको उतना दिमाग नहीं लगाना, आपको उतना एफर्ट नहीं डालना, आपको बस गेम को एंजॉय करना है, खेलना है एंड गेम का काम है आपको इंडल्ज करना। वेयर एज कॉम्पिटिटिव गेम्स या फिर बैटल रॉयल गेम्स के अंदर आपको गेम में इंडल्ज होना पड़ता है, गेम का काम नहीं है भाई साहब। और एक और चीज है, अगर आपके पास सस्ता keyboard माउस है, पाँच सौ हजार, गेम्स में हार गए तो तोड़ सकते हो। Controller भाई साहब आता है छह छह हजार का, तोड़ दिया तो फिर जायदाद से निकाला हो जाएगा और कुछ नहीं। But on a very serious note, क्या keyboard से भी मैं सारे गेम्स रिकमेंड करता हूँ? Still the answer is no. यार देखो keyboard में मैं कह सकता हूँ मल्टीटास्किंग हो सकता है, आप सारे गेम्स खेल सकते हो, controller जैसी बाउंडिंग नहीं है क्या कुछ गेम्स में बिल्कुल ही नेगेटिव इंपैक्ट डाल देगा, बट स्टिल यार keyboard पे रेसिंग गेम खेलने में उतना मजा आएगा तो मैं लगता है नहीं ना। वेयर एज controller के अंदर with haptic motors, haptic feedback जो मजा आएगा, मतलब पी एस फाइव के controller की बात कर रहा हूँ स्पेसिफिकली, हाँ हैप्टिक वगैरह तो भाई एक्सबॉक्स का भी अच्छा, तो जो वो मजा देगा वो एक्चुअली इंसेन है। एंड टू बी ऑनेस्ट आप controller लगा सकते हो यार पीसी पे, एंड यहाँ पे पीसी का भी एक फायदा हो जाता है कि बाउंडेशन नहीं, सारे गेम्स में चलाओ Controller, ऐसा नहीं कि यार स्पेसिफिक गेम्स है जहाँ controller चलेंगे, keyboard माउस के लिए अलग गेम्स, पूरा मजा एक ही साथ। बट आप keyboard माउस रिकमेंड करना होता है ई स्पोर्ट टाइटल खेलने तो keyboard माउस काफी ज्यादा कंपलसरी हो जाता है, जहां पर आपको कॉम्पिटेटिव gaming करनी है, आपको लगता है कि हाँ यार मतलब जीतना है मुझे, जीतना ही जीतना है, वहां पर keyboard माउस दो फायदा देगा आपको, एक तो प्रॉपर पॉस्चर देगा, प्रॉपर नर्व्स को एक्टिव कर देगा, एंड साथ में मानो ना मानो हम में से 90 टू 95% लोग बचपन से ना keyboard माउस पे गेम खेलते हुए बड़े, वो ऑटोमेटिकली थोड़ा सा कंफर्टेबल साइट हो जाता है हम सबके लिए, एटलीस्ट मेरे लिए तो बिल्कुल हाँ। बाकी एक और फायदा है, controller इजी टू कैरी है एंड कहीं भी आप निकाल कर गेम खेल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हो, you have got your laptop, but train में हम सबको पता है उतनी जगह नहीं होती जहां पर keyboard माउस रख के प्रॉपर gaming हो पाए। वैसे लैपटॉप रख के कौन से ट्रेन में gaming हो रही है भगवान जाने, लेकिन still you can have your controller and उसकी हेल्प से आप लोग तगड़े तगड़े टाइटल्स खेल सकते हो काफी ज्यादा कंफर्टेबल होकर। एंड कंक्लूजन के बारे में बात करें, क्या keyboard माउस बेटर है या फिर controller, तो at the very end of the day मेरी पर्सनल प्रेफरेंस मैं हमेशा controller को दूंगा, because वो एक ही जगह लैक करता है सिर्फ ई स्पोर्ट्स टाइटल या फिर कॉम्पिटेटिव गेम, जो यूजुअली मैं नहीं करता हूँ, ठीक है, मैं कोई बैटल रॉयल गेम ज्यादा नहीं खेलता हूँ, लेकिन हाँ जितने भी तुम्हारे कैंपेन गेम्स हैं उसमें काफी ज्यादा मजा दिलाता है, रेसिंग गेम्स में मजा दिलाता है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई एंड क्रिकेट जो मैं सबसे ज्यादा खेलता हूँ उसमें मजा दिलाता है, फीफा में भी मजा दिलाता है। और एक छोटा सा ड्रॉबैक का पॉइंट काट लेता हूँ, एम में थोड़ी दिक्कत होती है एम करना, अगर प्रॉपर एम करना है तो एम असिस्ट ऑन करना पड़ेगा गेम्स। लेकिन keyboard माउस की बात करें तो काफी ज्यादा प्रिसाइज है, एमिंग में कोई दिक्कत नहीं आती एंड सारे गेम्स खेल लोगे मजेदार, लेकिन जो कंफर्ट ऑफ gaming है ना वो keyboard माउस नहीं प्रोवाइड करता है, and that is the reason मुझे उतना मजा नहीं आता। एंड प्लस keyboard माउस से डब्ल्यू डब्ल्यू ई जैसे गेम्स, फीफा जैसे गेम्स या फिर क्रिकेट जैसे गेम्स जहां पर हर जगह हर बॉल हर मूवमेंट पे कुछ ना कुछ हो रहा है तो वो मजा नहीं दे पाता, उसके लिए वाइब्रेशन चाहिए, या फिर keyboard माउस में कोई वाइब्रेशन टाइप का कुछ फीचर आ गया हो तो कमेंट्स में बताना तो मजा आएगा। बट मैं अभी तक अपने आप को रखता हूँ in the corner of controller. Yes, तो बस यार आपके वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब के बटन को दबा देना। बाकी कमेंट करके बताओ कि मैं जैसे Controller के ग्रुप में हूँ, तुम कौन से ग्रुप में हो। Keyboard Mouse मुझे लगता है बहुत लोग कहने वाले हैं, अगर कह रहे हो तो एक बार Controller से गेम खेल के जरूर देखना, मजा आ जाएगा। बाकी मैं मिलता हूँ तुम लोग से अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट। चैनल पे जाओ, वीडियो चेकआउट करो, बाय। वीडियो खत्म हो गई और आवाज भी बिल्कुल खत्म हो गई। हाँ, ये लोग ऐसे देखते हैं कि जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ सबसे ज्यादा आवाज करनी है।